नमस्कार मैं आपका टॉप रिपोर्टर में स्वागत कता हूँ इस वीडियो में मेरे पास आप सभी स्टुडेंट के लिए कुछ important information है अभी नीट 2019 का examination जो है वो complete हो चुका है और अब जल्द ही 2019 के लिए MBBS के medical counseling सुरू हो जाएगा इस वीडियो में उसी के regarding कुछ important information मुझे आपको share करना है ताकि कुछ गलतिया जो हर स्टुडेंट करते हैं स्टुडेंट के parents करते हैं वो इस साल ना दो रहा है तो सबसे पहले यहाँ पर जो official website है वो मैंने खोल कर रखी है MCA के official website है यहाँ पर Medical Council of India तो इस website पर जो भी information मिलता है वो सब verified है वो सब official है और इससे ज्यादा कोई website official नहीं रहता MBBS के लिए MBBS counseling के लिए तो यहाँ MCA के official website जो है यहाँ पर आपको list of college यहाँ पर मिल जाएगा college के कितने seats approved हैं वो आपको मिल जाएगी और अगर आप इंडिया से बाहर जाना चाते हो MBBS के लिए अगर आपके marks थोड़े से कम आ रहे हैं यह आप interested हो इंडिया से बाहर पढ़ने जाने के लिए तो यहाँ पर जो college का list है इंडिया से बाहर वाले सिर्फ उनी college में आप admission ले सकते हैं उनके अलावा अगर आप ऐसे college में admission ले ले लेते हैं जो MCI के तरफ से verified नहीं है तो जब आप वापस आओगे इंडिया फिर 5 साल अपने degree complete करके तो वो degree useless होगी इंडिया में वो valid नहीं रहेगी आप इंडिया में practice नहीं कर पाएंगे तो यहाँ पर हम नीचे चले जाते हैं medical college के regarding सब important information दिये गए हैं यहाँ पर list of college teaching mbbs यहाँ पर आपको click करना है जहाँ पर आप statewide पूरी details मिल जाएगी अगर आप अपने state के regarding कुछ information पाना चाते हो तो वो यहाँ पर available होगा अगर आप दूसरे state के regarding कुछ information जाना चाते हो कि इस साल के लिए MCI ने उनको कितनी seats का permission दिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि search लिखा गया है यहाँ पर आप college का नाम डा सकते हैं state का नाम डा सकते हैं और फिर सब details यहाँ पर available रहेगी जैसे कि course का नाम state, name and address of college कौन से university से belong करते हैं management of college क्या है यह government college है, private college है यह सब चीज यहाँ पर available होगी year of inspection यानि college को inspection कौन से साल में हुआ था उनको कितने seats approve है वो यहाँ पर काफे important है MCI का status of recognition क्या है क्या MCI ने उनको permission दिया है ऐसे भी काफे सारे medical college रहते हैं जिनको MCI के तरफ से permission नहीं मिलता फिर भी आप उन college में admission ले लेते हो फिर last में क्या होता है आपका switch जो है वो cancel हो जाता है क्योंकि वो college को permission नहीं मिला MCI के तरफ से date of letter of permission यहाँ पर दिया गया है कि कौन से साल में कौन से date में उनको letter of permission मिला है तो यह सब details जो है एक बार check जरूर कर लेना यह खास कर उन student के लिए है जो इंडिया से बाहर जाने वाले हैं अगर आप ऐसे university में admission ले लेते हैं जिनको MCI से permission नहीं मिला तो आपका time, degree और पैसा तीनों waste हो जाएगा और last में आपका समय भी बरबाद हो जाएगा आपको इंडियास में practice करने का मौका नहीं मिलेगा इसलिए MCI के official website पर जाए सब information list of college teaching MBBS आपको वहाँ पर मिल जाएगा तो इतना सा information मुझे आपके साथ share करना था अगर आपको ये वीडियो पसंद आयों और ऐसे ये वीडियो और देखना चाते हो तो नीचे जो like का बटन है जो subscribe का बटन है उन्हें दबाना मत भूलिए धन्यवाद